देखिए, ये बनाई है मैंने स्वेटर, कॉलर वाली स्वेटर है। साथ ही इसमें देखिए, आप सोच रहे होंगे ये इसमें क्या है, ये दो पॉकेट हैं। ये पॉकेट दिखाने के लिए मैंने इसमें कुछ डाल रखा है अभी। और देखिए, बेहद सुंदर मेरी स्वेटर बनी है, ये Girls Sweater है। और अगर इसके पूरी स्वेटर आप लोगों ने बनानी है तो इसके तीनों पार्ट देखना। फर्स्ट पार्ट में आगे के पार्ट रहेंगे, सेकंड पार्ट में पीछे का पार्ट और कॉलर रहेगा, और थर्ड पार्ट में इसके आस्तीन रहेंगे। बेहद सुंदर स्वेटर बना है।
देखिए, इस स्वेटर के मैंने आगे के पार्ट में डाले हैं पचास पचास फंदे, यानी कि फिफ्टी फंदे एक पार्ट में और फिफ्टी फंदे दूसरे पार्ट में। और ये देखिए, काफ़ी अच्छी मेरी स्वेटर लग रही है और पूरी वीडियो देखिए, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। और मैंने एट फंदों की इसमें बटन काज पट्टी रखी है।
ये दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे वाली बिनाई मैंने डाली है। ये वन टू, धागा अपनी तरफ, सिलाई अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे कर दिए मैंने। अब धागा पीछे, एक फंदा, दो फंदा, दो फंदा सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे की तरफ, दो फंदा सीधा। इसी तरीके से बिनते हुए जाएंगे। और जब हमारे अब ये देखिए लास्ट में इसमें है ना एट फंदे, एट फंदे लास्ट में हम उल्टे उल्टे बिनेंगे। ये देखिए one two three four five six seven eight, eight, ये देख सकते हैं आप। अब यहाँ पर स्टार्टिंग में भी हम एट फंदे उल्टे बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। आठ फंदे उल्टे बनाने के बाद फिर हम अपना पैटर्न वही रिपीट करेंगे। फिफ्टी फंदों में से मैंने आठ फंदे की तो यहाँ बॉर्डर पट्टी बना ली और बचे मेरे फोर्टी टू यानी कि बयालीस फंदे। बयालीस फंदों को मैंने दो सीधा दो उल्टा करके इसमें डिज़ाइन डाला है। अभी नहीं दिख रहा है लेकिन थोड़ा सा हम बिनेंगे तो हमारा डिज़ाइन दिखना स्टार्ट होगा, जैसे आप इसमें देख सकते हैं। ये ये देखिए, ये मेरी बॉर्डर पट्टी है और ये देखिए दो फंदे सीधे दो उल्टे, दो सीधे दो उल्टे। जिन्हें हमने आगे सीधा बनाया है उसे हम बैक साइड उल्टा बनाएंगे और जिसे आगे उल्टा बनाया है दो फंदों को उन्हें बैक साइड सीधा करेंगे। ये देखिए, ये देखिए दो सीधा दो उल्टा करके डाला हुआ है मैंने, क्योंकि ये ब्लू कलर है तो इसमें डिज़ाइन थोड़ा ज़्यादा अच्छे से नहीं दिख रहा है, लेकिन आप देख सकते हैं फिर भी दो सीधा दो उल्टा, लेकिन काफ़ी प्यारा लग रहा है। देखिए पॉकेट भी काफ़ी सुंदर बनी है। ये देखिए आप बड़ी पॉकेट भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने छोटी बनाई है क्योंकि ये दस से पंद्रह साल तक की girls के लिए है, तो इतनी पॉकेट हमारी काफ़ी रहती है छोटी girls के लिए।
ये देख सकते हैं आप, पहला पार्ट और मेरा दूसरा पार्ट भी इतना तैयार हो चुका है। देखिए अब मेरी बिनाई दिखनी भी स्टार्ट हो गई। दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, और जिन्हें हमने आगे सीधे बनाया उसे बैक साइड हमने उल्टा बनाया। ये देख सकते हैं, ये सेम पैटर्न आता है आगे पीछे। जिन्हें आगे सीधे बनाने हैं उन्हें बैक साइड उल्टे बनाने हैं, और जिन्हें आगे दो फंदे उल्टे बनाने हैं उन्हें बैक साइड सीधा बनाना है। और आठ फंदों की ये बटन पट्टी होगी, और ये इधर भी बटन पट्टी है, और इसमें मैंने काज भी बना दिए हैं पहले इसमें। अब देखिए ये मेरा पॉकेट, पॉकेट तक कितनी लंबाई है वो दिखाती हूँ मैं आपको। पॉकेट तक मैंने जितनी लंबाई रखी है उतनी ही लंबाई दूसरे पार्ट में भी बना दी है। अब पॉकेट में दिखाती हूँ मैं आपको। पहले हमने पॉकेट के ऊपर तक नहीं नापना है, यहाँ पर हमने पॉकेट का पॉकेट का लुक देने के लिए यहाँ के फंदों को उल्टा रखना है। कितने फंदे उल्टे रखने हैं वो मैं आप लोगों को गिन के बताती हूँ। और देखिए आप, देखिए यहाँ से यहाँ, क्योंकि इतना मैंने एक इंच उल्टा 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 बिनाया है, तो यहाँ से काउंट करेंगे यहाँ तक साढ़े पाँच इंच, और ये भी मैंने साढ़े पाँच इंच तैयार कर दिया है। ये देखिए ये भी साढ़े पाँच इंच तैयार कर दिया है। और अब मैं ये कितने फंदे मैंने उल्टे रखे हैं वो आप लोगों को बताती हूँ। देखिए अब मैंने आठ फंदे इधर बिनाई के अनुसार रख दिए और आठ फंदे इधर बिनाई के अनुसार रख दिए। इसी टाइप से इसमें भी रखे हैं मैंने। देखिए बटन पट्टी तो बटन पट्टी ही रहेगी। उसके बाद आठ फंदे इधर हैं डिजाइन के, आठ इधर हैं, और बीच में फिर मैंने ये उल्टा उल्टा बिना है। देखिए आप एक इंच के करीब में मैंने उल्टा उल्टा बनाया है, बीच में ट्वेंटी सिक्स फंदे। देख सकते हैं आठ फंदे इधर हैं, आठ इधर हैं और आठ इधर बटन पट्टी के हो गए, और ट्वेंटी सिक्स फंदे मेरे बीच में उल्टे उल्टे हैं। इनको हम उल्टा उल्टा बनाएंगे एक इंच के करीब, और जो इधर के और इधर के हैं इनको पैटर्न के अनुसार ही बनाएंगे, दो सीधा दो उल्टा, और बटन पट्टी को बटन पट्टी की तरह इसको उल्टा उल्टा बनाएंगे। देखिए मैं यहाँ पर से यहाँ उल्टा बना के ला गई हूँ। अब इसे कंप्लीट करके दिखाती हूँ। ये देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ पर एट फंदे अपने पैटर्न के अनुसार बना लिए हैं, दो फंदे सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे। अब यहाँ पर मैं बनाऊंगी ट्वेंटी सिक्स फंदों को उल्टा उल्टा। देखिए तागा अपनी तरफ, सिलाई अपनी तरफ, और बैक साइड में भी हमने ट्वेंटी सिक्स फंदे ही उल्टे बनाने हैं और बाकी पैटर्न के अनुसार ही ट्वेंटी सिक्स फंदे उल्टे बनाएंगे, बनाऊंगी, और बाकी साइड के फंदों को यहाँ पैटर्न के अनुसार बनाऊंगी, फिर उल्टा बनाऊंगी। ट्वेंटी सिक्स काउंट करने हैं हमेशा, क्योंकि एक फंदा अगर कम ज़्यादा हो गया तो हमारा जो पॉकेट का जो लुक है, ये देखिए बेहद सुंदर लुक आया है, ये लुक हमारा ख़राब हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप, बेहद अच्छा लुक आया है।
तो ये देखिए मेरा यहाँ पर एक इंच के करीब कंप्लीट हो गया है। दिखाती हूँ आपको। ये देखिए उल्टी उल्टी बिनाई। तो एक इंच के करीब कंप्लीट हो गया है। अब हमने किस तरीके से पॉकेट बनाना है वो मैं आप लोगों को बताऊँगी। तो इसमें रखे हैं मैंने आठ फंदे इधर और आठ फंदे इधर, यानी कि एट फंदे इधर, एट फंदे इधर और एट फंदे की मेरी बटन पट्टी है। और बीच में रखे हैं मैंने ट्वेंटी सिक्स फंदे यहाँ से यहाँ तक। ट्वेंटी सिक्स फंदे रखने के बाद जब मेरा ये नीचे का फाइव पॉइंट फाइव कंप्लीट हो गया साढ़े पाँच इंच तो उसके बाद मैंने ये ट्वेंटी सिक्स फंदों को उल्टी उल्टी बिनाई बिन ली। इधर भी इधर भी पैटर्न के अनुसार बनाए, लेकिन इसको उल्टी उल्टी बिनाई बनाई। अब देखिए, अब मैं इन फंदों को क्लोज कर लूँगी। पहले तो मैं देखिए ये साइड के फंदों को पैटर्न के अनुसार ही बनाऊँगी। ये देखिए इसमें एट फंदे हैं मेरे, ये देख सकते हैं आप, जो एट फंदे मैंने बिन लिए हैं, दो सीधे दो उल्टे दो सीधे दो उल्टे दो सीधे करके। अब जो मेरे ये ट्वेंटी सिक्स फंदे हैं इनको हम क्लोज कर लेंगे। देखिए दो का एक करते हुए इनको क्लोज कर लेंगे। ये एक क्लोज कर लिया, फिर जो क्लोज किया ये फंदा फिर पहली सिलाई में डाला, ये उल्टी बिनाई की तरह ही इन्हें क्लोज भी करना है। ये धागा अपनी तरफ सिलाई अपनी तरफ करते हुए ये फिर जो बचा उसको इस सिलाई में डाल के धागा अपनी तरफ सिलाई अपनी तरफ करके ये क्लोज कर लेना है। देखिए ये इस तरीके से हमने ट्वेंटी सिक्स फंदे ही क्लोज करने हैं, उससे ज़्यादा फंदे क्लोज नहीं करने हैं। ये देख सकते हैं आप, ये जब दो का एक हो गया ना, दो का एक हो जाता है तो फिर इस फंदे को हम फिर पहली वाली सिलाई में ही डाल देते हैं, फिर दो का एक करते हैं। तो इस तरीके से देख सकते हैं आप, इतने फंदे मेरे क्लोज हो गए। अब इनमें ट्वेंटी सिक्स क्लोज करके दिखाती हूँ। ये फंदे मैंने अब एक ही सिलाई में अटैच कर लिए हैं, इधर के भी इधर के भी। अब साइड के साइड से हम धागा इतना छोड़ के कट कर लेंगे। ठीक हो गया। अब आएंगे हम बैक साइड। बैक साइड देखिए जिस तरीके से मैंने इसमें उठाए हैं बैक साइड, उसी तरीके से उसमें देखिए मैंने नीचे से कितना इंच, एक इंच टू पॉइंट छोड़ के, एक इंच टू पॉइंट छोड़ के इधर से हम फंदे उठाएंगे। तो किस तरीके से उठाने हैं बताती हूँ। देखिए पहले हम धागे में एक छोटा सा नॉट लगा के इस तरीके से फंदा बना लेंगे। ये नॉट लगा लिया मैंने, गांठ लगा ली मतलब यहाँ पर एक छोटी सी, जिससे कि ये खुले ना। अब देखिए आप, मुझे यहाँ पर एक सिलाई की ज़रूरत और पड़ेगी, यहाँ पर हमें तीन सिलाइयों की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये देखिए मैंने एक सिलाई और ले ली। अब देखिए यहाँ पर हमने फंदे कहाँ पर से क्लोज किए हैं वो देख लीजिए आप। ये इसी की लाइन में सीधे यहाँ पर से हमने फंदे क्लोज किए हैं, तो यहीं पर से हम उठाएंगे भी। देखिए टोटल, देखिए दो, दो चार, दो छः, दो आठ फंदे हमने साइड में छोड़े, तो इनको नहीं उठाएंगे, इधर से उठाएंगे। तो हमने इसमें टोटल उठाने हैं ट्वेंटी सिक्स फंदे। देखिए इस तरीके से इसको डाल लेंगे और ट्वेंटी सिक्स फंदे हम उठाएंगे। ये।
देखिए इस तरीके से एक फंदा, उसी के बगल से ये दो फंदा, इसी तरीके से लेते हुए ट्वेंटी सिक्स फंदे उठाऊँगी। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने इसमें ट्वेंटी सिक्स फंदे उठा लिए हैं इस सिलाई पे। अब ये ट्वेंटी सिक्स फंदे उठाने के बाद हम देखिए आगे की जो अंदर वाला भाग है उसे सीधे सीधे बुनेंगे और जो अपनी साइड वाला है उसे उल्टा बनाएँगे। ये देखिए धागा अपनी साइड, सिलाई अपनी साइड, अपनी साइड वाले भाग को उल्टा बनाएँगे इस तरीके से। धागा अपनी साइड, सिलाई अपनी साइड करते हुए रो कंप्लीट करेंगे कि अब जो अंदर साइड वाला भाग है उसे सीधी बिनाई बिनना है, सिलाई पीछे धागा पीछे ही इस तरीके से अंदर साइड वाले को। इसलिए अब मेरा ये पीछे का कंप्लीट हो चुका है, जो पॉकेट वाला भाग था। ये देखिए इसमें ट्वेंटी सिक्स मेरे फंदे थे। देखो अंदर साइड हमने सीधी सीधी सिलाई बनाई और बाहर साइड उल्टा उल्टा। तो आप देखिए अब इसे कैसे हम जॉइंट करेंगे। देखिए ये इसके बराबर में पहुंच चुका है। अब हम इसके लिए क्या करेंगे, फंदों को एडजस्ट करेंगे। देखिए यहाँ पर आ, दो सीधे फंदे हैं, उसके बाद हम अब दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे करके बनाएंगे, पूरा डिजाइन बनाएंगे इसमें और फिर इन फंदों को भी ले लेंगे। तो पहले मैं यहाँ पर से डिजाइन बनाना स्टार्ट करती हूँ, वो दिखाती हूँ आपको। अब देख सकते हैं आप, मैंने अपने पॉकेट को अच्छे से पैटर्न के साथ एडजस्ट कर लिया है। देखिए फिर जैसे आठ फंदे इधर से डिजाइन के थे, आठ फंदे इधर के, और बाकी जो ट्वेंटी सिक्स फंदे हमारे थे उनमें भी हमने डिजाइन डाल लिया। अब देखिए अब मेरा पॉकेट ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये अभी देखो मैंने इसके बैक साइड नहीं सिला है, आप बैक साइड भी सिलूँगी। देखिए इस तरीके से आप सुई में धागा डाल लीजिए और ये बैक साइड वाले पोर्शन को भी इस तरीके से बंद कर लीजिए। इस तरीके से बैक साइड को भी हम सिलते हुए बंद कर लेंगे। देखिए ये देखिए इधर साइड हमने बंद कर लिया है, अब इधर साइड भी हम बंद कर लेंगे। ये देख सकते हैं आप। देखिए थोड़ा नीचे से लीजिए, इस तरीके से थोड़ा ऊपर से लीजिए। पॉकेट मेरा कंप्लीट हो चुका है। और ये देखिए।
पॉकेट की लंबाई चौड़ाई कम ज़्यादा आप खुद कर सकते हो, देख सकते हो। ये देखिए, अगर आपने ज़्यादा पॉकेट बड़ा बनाना है तो ये पॉकेट बनाने के बाद मैंने इतना बिल लिया। ये देखिए, ये है मेरी पॉकेट। पॉकेट बनाने के बाद आप अपने पैटर्न के अनुसार बनाते हुए जाइए। तो पॉकेट से ऊपर देखिए हमने यहाँ पर पॉकेट हमारा सिक्स पॉइंट फाइव में कंप्लीट हो चुका था। उसके बाद हमने पॉकेट से ऊपर कितना बनाना है ये देखिए, पॉकेट से ऊपर सिक्स पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े छः इंच। टोटल लंबाई बना बताती हूँ मैं साढ़े तेरह इंच। साढ़े तेरह इंच बिनने के बाद हम इसके मुड्ढे निकालेंगे, यानी कि यहाँ बगल की घटाई करेंगे। किस तरीके से फंदे कम करेंगे वो बताऊंगी मैं आपको। एक पार्ट मैंने बना दिया है पहले, उसको दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, ये रहा पॉकेट। ब्लू है तो ब्लू में थोड़ा एकदम डार्क कलर रहता है तो एकदम दिखता नहीं उतना साफ, लेकिन फिर भी अच्छी वीडियो बनी है। देखिए आप, अच्छे से मैंने समझाया है। ये देखिए मुड्ढे हमने टोटल तेरह पॉइंट फाइव और इसकी, इसका भी हमें यही मतलब दोनों का मेजरमेंट सेम होना चाहिए। इसको नापती हूँ, इसका भी यही है मेजरमेंट। देखिए तेरह पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े तेरह इंच, साढ़े तेरह इंच हमने इनकी लंबाई रखी है। अब किस तरीके से यहाँ फंदे कम करने हैं देखिए, वो दिखाती हूँ मैं आपको किस तरीके से मैंने इसमें फंदे कम किए हैं। अब देखिए सबसे पहले मैंने इसमें फंदे कम किए हैं। ये देखिए आप, अभी हमने इधर से फंदे कम किए हैं तो दूसरे वाले हम मैं इस साइड से फंदे कम करूँगी। तो फंदे किस तरीके से कम करने हैं, थ्री फर्स्ट लाइन में मैंने तीन फंदे कम किए हैं, फिर दूसरी लाइन में दो, फिर एक, तीन दो एक करके। ये देखिए तभी ये लुक भी अच्छा आया है। शेप देखिए आप, बेहद अच्छा लुक आया है। Three two one, three two one करने पर अच्छा लुक आता है। तो पहले मैं थ्री टू वन करके कम करूँगी, उसके बाद यहाँ घटाई करूँगी और घटाई करने के बाद जब हम यहाँ से फिर एक इंच बिन लेंगे उसके बाद हम यहाँ पिन में फंदे रखेंगे। क्योंकि मैं इसे कॉलर वाला बना रही हूँ तो कॉलर वाला बनाने के लिए हमें पहले घटाई करने के एक इंच तक बिन लेना होता है, उसके बाद हम इसको पिन में रखते हैं। लेकिन यहाँ गले की घटाई थोड़ा नीचे से स्टार्ट कर लेते हैं। कैसे करते हैं वो बताती हूँ मैं आपको। सबसे पहले हम यहाँ आप कंधे किस तरीके से निकालते हैं, किस तरीके से घटाई करते हैं वो बताती हूँ। देखिए आप साइड से फंदे कम करने के लिए सबसे पहले हम थ्री फंदे कम करेंगे। थ्री टू वन करके हमने फंदे कम करने हैं। देखिए दो का एक कर लिया, एक फंदा कम हो गया।
फिर दो का एक कर लिया, दो फंदे कम हो गए, जो यहाँ आ रहा है उसको फिर इधर ही डालना है, फिर दो का एक कम कर लिया, थ्री फंदे हमारे यहाँ पर क्लोज हो गए। अब इस लाइन को हमने सिंपल तरीके से, जिस तरीके से हमारा पैटर्न है इसी तरीके से बिनते हुए जाना है। थ्री फंदे कम करने के बाद जैसे मैंने तो इसमें दो सीधे फंदे, दो उल्टे फंदे वाला पैटर्न इसमें डाल रखा है। देखिए बनाते हुए यहाँ अभी हमें फंदे कम नहीं करने हैं, बटन पट काज को बटन काज की तरह ही बनाना है, इसमें अभी कोई फंदे कम नहीं करने हैं। आगे कब कटाई करनी है पूरी वीडियो के साथ बने रहिए, आपको बारीकी से बताऊंगी कि आगे फंदे हमने कब कर, कम करने हैं। देखिए थ्री फंदे कम करने के बाद बिना बॉर्डर बनाते हुए यहाँ पर मैंने बटन काज भी कंप्लीट कर लिया है। इधर भी हम बटन काज कंप्लीट करेंगे और अपनी बिनाई को पैटर्न के अनुसार ही बनाएंगे। देखिए दो फंदे सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे करके जो देखिए अब मैं पहुंच गई हूँ दूसरी लाइन में। एक फर्स्ट में तो हमने थ्री फंदे कम कर लिए थे, अब इसमें हम दो फंदे कम करेंगे। देखिए कैसे कम करने दो फंदे। देखो दो फंदों को एक साथ लेंगे, पहले दो का एक किया, यहाँ पर हमारा एक फंदा कम हो गया, फिर इस फंदे को पहली सिलाई में डाला, फिर दो का एक किया, हम यहाँ पर हमारे दो फंदे कम हो गए। अब अब हमने पैटर्न के अनुसार ही बनाना है और बटन काज को बटन काज की तरह और बैक साइड भी पैटर्न के अनुसार ही बनाना है। कंप्लीट करके फिर दिखाती हूँ थ्री लाइन आपको। पहुँच चुकी हूँ मैं तीसरी लाइन में। ये देखिए हमारा लुक भी अच्छा आ रहा है, ये देख सकते हैं आप, ये लुक ऐसे जा रहा है गोलाई की शेप में। जिस तरीके से स्वेटर में हम आर्म होल कट करते हैं उसी तरीके से इसमें भी हम निकालते हैं। देखिए पहले मैंने थ्री फंदे कम किए, फिर दो, अब इसमें सिर्फ एक फंदा कम करूँगी। अगर हम ज़्यादा फंदे कम करते हैं तो फिर वो ज़्यादा गहराई होती है। थ्री टू वन वाला जो हमारा कम करने का तरीका है ये काफ़ी अच्छा रहता है और इससे मतलब लुक भी काफ़ी अच्छा आता है। देखिए एक फंदा हमने कम कर लिया। अब मैं यहाँ पर पूरी लाइन कंप्लीट करके दिखाती हूँ आपको। देखिए हमारे यहाँ जो साइड है ये मुट्ठा है वो निकल चुका है, यानी कि जो आर्म होल है वो हमने अच्छे से निकाल लिया है। अभी मैं ऊपर बनाते जाऊंगी तो ये लुक काफ़ी अच्छा लगेगा। अब देखिए आर्म होल जब हमारा निकल जाता है, थ्री टू वन करके थ्री फंदे कम किए, दो फंदे कम किए, एक फंदे कम किए, उसके बाद हम अब आगे भी बॉर्डर पट्टी बना के यहाँ पर हम फंदे दो का एक करके कम करेंगे, जब तक कि हमारे जितने फंदे हमने इसमें रखे हैं उतने ही फंदे हमारे लास्ट में इसमें भी ऊपर होने चाहिए। इसमें टोटल फंदे रखे हैं मैंने, देखिए इसमें मैंने देखिए देख सकते हैं, ये देखिए ये आर्म होल है, ये आर्म होल का लुक बेहद अच्छा आया है। टोटल इसमें थर्टी फंदे मैंने यहाँ लास्ट में रखे हैं। देखिए आप आर्म होल निकलने के जब पूरा कंप्लीट निकाल लिया, अब यहाँ से हम फंदे कम करेंगे। कैसे करेंगे वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। ये यहाँ पर मैंने एट पट्टी, एट फंदे सॉरी बॉर्डर पट्टी के बिन लिए हैं। एट फंदे बॉर्डर पट्टी के बिनने के बाद अब हम यहाँ पर दो का एक करेंगे।
और हर तीसरी लाइन में हम फंदे कम करेंगे। जैसे अभी दो का एक कर लिया, इसको पैटर्न के अनुसार ही बिनेंगे और बैक साइड भी, फ्रंट भी, और फिर दूसरी लाइन को भी हम पैटर्न के अनुसार ही बनाएँगे। जब हम तीसरी लाइन में आएँगे फिर हम फंदे कम करेंगे। फंदे कम हर तीसरी लाइन में करने हैं और जब फिर लास्ट में यहाँ पर हमने थर्टी फंदे रखने हैं। जब हमारे थर्टी फंदे हो जाएँगे फिर उसके बाद कोई फंदा कम नहीं करना है। ये ये आर्म होल निकाल के थोड़ा बिन लिया है, कितना बिना, एक इंच के करीब मैंने बिन लिया है। जब एक इंच के करीब हम यहाँ बिन लेंगे फिर उसके बाद हम जो इधर के पिन फंदे हैं बटन कांच के, उनको तब पिन में रखेंगे। ये देखिए इस पार्ट में देख सकते हैं आप, यहाँ मैंने आर्म होल निकालने के बाद एक इंच बिन लिया था, फिर इनको यहाँ पिन में रखा। इसी तरीके से इसमें भी मैं अब ये पिन में इधर रखूँगी। पहले ये सिलाई पूरी बिनने के बाद, एक इंच पूरा कंप्लीट बिनने के बाद ही पिन में रखिए जब भी आप कॉलर वाला स्वेटर बनाते हो, क्योंकि अगर आप पहले रख दे तो रख दोगे तो कॉलर का लुक अच्छा नहीं आता, कॉलर काफ़ी नीचे हो जाता है। इसलिए हमें आर्म होल निकालने के बाद एक इंच के करीब बिन लेना चाहिए कभी भी। एक में एट फंदे हैं इसमें, one two three four five six seven eight, इन एट फंदों को रखूँगी मैं पिन में, ठीक है। तो इसको ये देखिए, ये है एट फंदे, दो दो चार दो छः दो आठ। अब इनको हम एक पिन में रख देंगे। हमेशा कॉलर बनाने के लिए आर्म होल निकालने के बाद, साइड निकालने के बाद एक इंच बिन लीजिएगा। अब हमने ये रख दिए पिन में, जिस तरीके से इस वाले पार्ट में भी मैंने रखे हैं, देख सकते हैं आप। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको कितना बिनेंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। देखिए ये तो पिन में रख दिया और यहाँ से हम फंदे हर तीसरी लाइन में कम करते हुए जब हमारे थर्टी फंदे बच जाएँगे तो फिर हम सीधा बिन लेंगे पैटर्न के अनुसार। ये देख सकते हैं आप। अब इसमें हम फंदे कम करते हुए जाएँगे और यहाँ पर थर्टी फंदे थर्टी फंदे अगर हमारे यहाँ पर थर्टी फंदे हो गए हैं तो फिर हमने पैटर्न के अनुसार सीधे बिनना है, फिर कोई कम नहीं करना है। देखिए आर्म होल से मैं इसकी लंबाई देख लेती हूँ कितने इंच बना है। आर्म होल से फाइव इंच, क्योंकि ये है मेरा दस साल से पंद्रह साल तक की गर्ल्स के लिए, तो आर्म होल से फाइव इंच की मैंने इसमें लंबाई रखी है। Five inch one two point आ रहा है, two point five inch two point, तो इतना ही आप भी रखिए। अब इतना पूरा बिनने के बाद दिखाती हूँ आप।
देख सकते हैं आप मेरे स्वेटर के दोनों पार्ट बन के रेडी हो चुके हैं और देखिए पॉकेट भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। ये देखिए, देख सकते हैं आप, दूसरा पॉकेट देखिए काफ़ी अच्छे लग रहे हैं दोनों।